नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आपको यह जानकर हैरानी होगी कि भारत में भी एक ऐसा साम्राज्य था जिसके शासकों ने लगभग 1000 वर्षों तक शासन किया। इतने वर्षों में यह साम्राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से घटता बढ़ता रहा। इस साम्राज्य में बहुत से शक्तिशाली शासक भी हुए जिन्होंने इस साम्राज्य का विस्तार अरब सागर तक कर दिया था। तो कुछ वर्षों के लिए इस साम्राज्य की शक्ति कमज़ोर भी हो गई थी। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं चोल साम्राज्य की, चोल राजवंश की। चोल वंश सुदूर दक्षिण के प्राचीन राजवंशों में से एक था जिन्हें सूर्यवंशी माना जाता था। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं चोल शब्द के बारे में। चोल शब्द की उत्पत्ति तमिल भाषा के चूल शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है भ्रमण करने वाला। तो आखिर इसका संबंध चोल राजवंश से क्यों जोड़ा जाता है? क्योंकि जो पहले उत्तर भारत में रहा करते थे वो कालांतर में दक्षिण में चले गए थे, दक्षिण में शासन करने लगे थे और उन्हें ही हम चोल राजवंश या फिर चोल वंश के नाम से जानते हैं। इसका एक अन्य अर्थ है जो वो श्रेष्ठ से भी निकाला जाता है, क्योंकि संगम काल में यानी 100 से लेकर 250 ईस्वी में चोल शासक शक्तिशाली हुआ करते थे। 200 वर्षों से भी अधिक समय तक चोलों ने तुंगभद्रा नदी के दक्षिण के सभी भूभागों और अरब सागर के बहुत से द्वीपों पर अपनी सत्ता को स्थापित रखा और शासन तथा सभ्यता के विकास की दृष्टि से दक्षिण भारत का इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान बनाए रखा। इसी कारण हम इसका अर्थ श्रेष्ठ से भी निकाल सकते हैं। करिकाल शुरुआती शासकों में से एक महान शासक था जिसने चोल सम, चोल साम्राज्य को उन्नति के शिखर पर पहुंचा दिया था। उसने कावेरीपट्टनम को राजधानी बनाया। उसके बाद कुछ वर्षों के लिए इनकी शक्ति कमज़ोर हो गई थी, कमज़ोर होने लगी थी। इसके बाद दक्षिण भारत में और उसके आसपास के अन्य देशों में तमिल चोल शासकों ने 9वीं शताब्दी से लेकर 13वीं शताब्दी के बीच एक अत्यंत शक्तिशाली हिंदू साम्राज्य का निर्माण कर दिया था। यह साम्राज्य 36 लाख किलोमीटर स्क्वायर के क्षेत्र में फैला हुआ एक विशाल साम्राज्य था, जिसमें वर्तमान समय के दक्षिण Bharat, Sri Lanka, Bangladesh, Burma, Thailand, Malaysia, Cambodia, Indonesia, Vietnam, Singapore और मालदीव्स आदि देशों के क्षेत्र शामिल थे। 9वीं शताब्दी में विजयालय ने चोल शक्ति की पुनर्स्थापना की तथा साम्राज्य का विस्तार किया। इसके बाद बहुत सारे शासक हुए, जैसे आदित्य प्रथम, परांतक प्रथम, राजराजा प्रथम, राजेंद्र प्रथम आदि बहुत सारे शक्तिशाली शासक हुए जिन्होंने इस विशाल साम्राज्य का निर्माण किया।
चोल शासक शैव अथवा वैष्णव संप्रदाय के समर्थक थे। चोलों के समय में दक्षिण भारत में शैव और वैष्णव संप्रदायों का प्रचार हुआ। इस काल में मंदिरों का स्थान प्रमुख बन गया था। मंदिर धर्म, शिक्षा, कला और जनसेवा के केंद्र बन गए थे और इसी कारण से चोल शासकों ने अनेक मंदिरों के निर्माण करवाए। प्रशासनिक इकाइयों की अगर हम बात करें तो चोलों का संपूर्ण साम्राज्य छह प्रांतों में विभाजित था। प्रांतों को मंडलम भी कहा जाता था, जिनके अधिकारी वायसराय हुआ करते थे। चोल शासन की एक मुख्य विशेषता स्थानीय स्वशासन व्यवस्था थी। जो चोल शासन में गांव से लेकर मंडलम तक की स्वशासन की व्यवस्था थी, उसके कारण ही इसे एक महत्वपूर्ण साम्राज्य के रूप में देखा जाता है। गांव से लेकर मंडलम तक सभी स्वशासन की व्यवस्था को अपनाते थे। चोलों ने एक संगठित न्याय व्यवस्था का गठन भी किया हुआ था, जिसमें अपराध होने पर अधिकतर जुर्माना लगाया जाता था। हत्या किए जाने पर 16 गायों का जुर्माना लगाया जाता था। मृत्यु दंड भी दिया जाता था। राजा को ही सबसे बड़ा न्यायाधीश माना जाता था। इसके अलावा चोल सम्राटों का शासनकाल तमिल साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है। साहित्य के क्षेत्र में मुख्यतः काव्य ग्रंथों की रचना इसी काल में हुई थी। चोल शासक महान निर्माता भी थे। उनके समय में अनेक नगर, झील, बांध, तालाब आदि बनाए गए थे। तो साहित्य और कला के क्षेत्र में भी यह समय, यह काल बहुत ही महत्वपूर्ण रहा। तो इस साम्राज्य के शासकों और उनके द्वारा किए गए कार्य व साम्राज्य विस्तार के बारे में हम अगली वीडियो में विस्तार पूर्वक जानेंगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको यह जानकारी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमारे साथ बने रहें। जय हिंद, जय भारत।